दोस्तों, आपका पेन और आधार फिर से हो चुका है अब बेकार। 2024 का है एक नया अपडेट। सबसे पहले आपको ये काम करना है, आपके और आपकी फैमिली में जो भी पेन आधार है वो अपने पास रख लो, क्योंकि मैं पूरी प्रोसेस बताऊंगा कि क्यों हो गए हैं आपका पेन और आधार बेकार। तो दोस्तों, एंड तक हमारे साथ बने रहिएगा। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया दोस्तों, पहले आप Subscribe कर लीजिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अपने पास पेन आधार अवेलेबल करा लिया। अब आप आइए incometax की वेबसाइट पर, जिसका एड्रेस है W W W dot income tax dot G O V dot in. आप अपने मोबाइल, लैपटॉप या डेस्कटॉप पर कहीं पर भी ओपन कर सकते हैं। अब ऑप्शन आते हैं क्विक लिंक पे। यहाँ पर एक ऑप्शन है वेरीफाई पेन स्टेटस, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप अपना पेन नंबर एंटर करें, फुल नेम जो पेन पर है वो एंटर करें, डेट ऑफ बर्थ डाल दे और एक्टिवेट मोबाइल नंबर एंटर कर दे और क्लिक कर दे कंटिन्यू पर। कोई भी मोबाइल नंबर आप डाल सकते हैं जिस पर ओटीपी आएगा, तो एक्टिवेट मोबाइल नंबर ही यहाँ पर एंटर करें। तो यहाँ पर हम वेरीफाई कर रहे हैं अपने पेन का स्टेटस, कहीं वो बेकार तो नहीं है। आप कंटिन्यू पर क्लिक करते ही आपके पास ये ओटीपी का ऑप्शन आएगा। यहाँ पर ओटीपी एंटर करना है, इसके बाद आपको कंटिन्यू करना है। मैसेज देख सकते हैं, पहला हो सकता है PAN is active, detail as per PAN, और दूसरा PAN is active, detail is PAN but एक नोट लिखा हुआ है inoperative as a not with link Aadhaar, यानी आपका पेन है अब बेकार। कई बार स्टेटस रेड स्क्रीन में दिखेगा, कई बार ग्रीन स्क्रीन में दिखेगा, लेकिन स्टेटस सेम है। अगर आपका पेन inoperative है और आपने लिंक भी कर लिया था आधार से, तो यह आपके लिए बिल्कुल बेकार है। चलिए समझते हैं। लेटेस्ट ही incometax डिपार्टमेंट ने ऐसे टैक्स पेयर को बोला था जो टीडीएस डिडक्टर है, जो टीडीएस डिडक्ट करते हैं, उनको बोला था कि जिसका पेन आधार से लिंक नहीं है, ये दोनों एक दूसरे से लिंक नहीं है, तो उन्हें टीडीएस डिडक्ट करना है 20% से। तो टीडीएस डिडक्टर ने ये काम करना शुरू कर दिया। उन्होंने पेन और आधार के डेटा से ये मालूम कर लिया कि किसका पेन और आधार लिंक नहीं है। 20% टीडीएस काटना शुरू कर दिया, क्योंकि उनके पास इंटरेस्ट की लायबिलिटी आनी थी। तो अगर आपका टीडीएस 20% से कट रहा है और आपको पता था कि आपका पेन और आधार से लिंक नहीं है और आपको पता था कि टीडीएस ज़्यादा रेट से कटा था, तो आपने पेन और आधार को लिंक करा लिया, तो आपका पेन और आधार तब तक बेकार रहेगा जब तक आपका पेन का स्टेटस ऐसा दिखाई नहीं देता है। जब तक आपका पेन और आधार लिंक होने के बाद ऑपरेटिव सिस्टम में नहीं चला जाएगा, आपका पेन और आधार लिंक करने का कोई फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि इसमें टाइम लगता है।
अगर आपका स्टेटस ऑपरेटिव आ रहा है तो वेल एंड गुड, कुछ नहीं करना है। और आपको inoperative आ रहा है तो पहले आपको चेक करना है पैन लिंक आधार, तो आपको चेक करना है। अगर लिंक नहीं है तो सबसे पहले आपको incometax पोर्टल पर जाके लिंक करना है पैन और Aadhaar card को। incometax के पोर्टल पर ही होम पेज है, वहाँ पर जाना है और क्विक लिंक में जाना है। क्विक लिंक में ऑप्शन है लिंक आधार का, लिंक आधार पर आपको क्लिक करना है। लिंक नहीं तो लिंक कर लो, वन थाउजेंड रुपीज़ की लेट फीस लगेगी। आपको कैसे पैन और Aadhaar card को लिंक करना है तो ये वीडियो ऑलरेडी हमारे चैनल पे है, मैं डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूंगा, तो वहां पर जाकर आप देख सकते हैं कैसे पैन और आधार को लिंक करना है। उस वीडियो को देखकर आप आसानी से पैन और आधार को लिंक कर सकते हैं, कहीं पर भी जाने की ज़रूरत आपको नहीं है। तो अगर आपका पैन inoperative आ रहा है, पैन का स्टेटस, तो आपको बार-बार ये चेक करते रहना चाहिए कि कब ऑपरेटिव हो जाए। इसको एक बार करके नहीं छोड़ना है, बार-बार इसको चेक करते रहना है। अगर आपका पैन inoperative है तो आपको बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकते हैं, आपका रिफ़ंड भी नहीं होगा, ना आपको रिफ़ंड पर जो इंटरेस्ट मिलता है वो मिलेगा। तो, तो आपको अपने PAN Aadhaar को चेक करते रहना चाहिए, उनका स्टेटस कि कब ऑपरेटिव हो। इस video को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करिए ताकि लोग अपना पैन का स्टेटस देख सकते हैं कि ऑपरेटिव है या inoperative. तो अगर आपका स्टेटस inoperative है तो आपका पैन बेकार ही है, क्योंकि आप टीडीएस का रिफ़ंड भी नहीं ले सकते, आपका टीडीएस जो कटा है उसका रिफ़ंड का इंटरेस्ट नहीं ले सकते। जब तक आपका पैन ऑपरेटिव नहीं होता तब तक आपका पैन बेकार है, तो आप ये चेक ज़रूर करें।